जाने बात बदाई आपने हर महिने बहुजन समाज के कैडर कैम्प को रखने के लिए क्या सोचा है और क्या इसका निर्ने है क्या केडर कैम्प में होता है सर पहले तो आपका बहुत बहुत दन्यवाद आने के लिए और हमने जो केडर कैम्प रखा है वो इसलिए रखा है कि लोगों में जो जाग रूपती नहीं है समाज के लोगों को बहुत सारी चीजों का ग्यान नहीं है को क। आफले के बाते हैं जैसे आज लगा रखा डीपोदानों सब का मैहत्व हो उसका मतलब क्या उसे बताने के लिए जो भी मिने के बारत आंदर जो मूह срав़िसें विकिली तो उसको बताने के लिए डिए रखा गया है और यह डॉक्टर भीम्रावंबिडगर जन्किल्यान समीति के मात्यम से यह हमने तैकर आया कि यह हर महीं ने हम एक बड़ी मीटिंग एक जैसे कह सकते हैं बड़ा कैडर यह जो कैडर केम आपने रखा है दीप दान उससब दीप दान उससब होता क्या है दीप द दिन जो सिद्दार थे वह बगवान बुद बुद प्राप्त करकर और यहां पर आ रहे हैं घर पर तो हम उसकी तैयारी करें उनको स्वागत की तो महां पर पूरे जितने भी उस गाओं में छेतर में लोग रहते थे वह सब खाने की बिवस्ता करने लगे कि उनके साथ में पिक कुसंग आएगा उन लोगों ने अपने उस टेम उजाला करने के लिए कोई और नहीं होता था तो शिर्फ दीपक का होता था तो जादा से जादा पर परकास हो जो लोग आए उनको लिए दिक्कत नहों तो इसलिए उनको जलाएगे जगे जगे जएगे तो उसका यह जब भगवान बुद आए तो यह चलन तब से है जो रात को दिये जलाने का उसके बाद में भगवान बुद ने परवचन दिया लोगों को बताया कि दुख है तो दुख का कारण क्या है उपदेश दिये लोगों को बताया तो दिपावली का मतलब बंपडा के फोड़ने स नहीं है दिवाली का मतलब है कि दरम को समझें और किसी को किसी परकार का मेरे दूवारा किसी को कोई दिक्कत ना हो सब कुस रहें अच्छे से रहें और दुख का कारण क्या है तो उसको में हैसाध कर रहें meditation के मादम सा कर सकते हैं और अच्छी पुष्टी का है पढ़ने के लिए उन्हें पढ़कर कर सकते हैं आपते रंजीत गौतम जिन्हों बहुजन समाज की बात को हर एक चीश को बहुत आगे तक लेके जाते हैं और इन्होंने हर महीने बहुजन समाज के कैडर कैम्प को और्गनेस करने का सोचा है और इन्होंने बताया है कि दीपदान उत सब होता क्या है दीपदान उत सब बनाते क्यों हैं SM News से सुरिंदर सिंग गौतम कैमराएमेन परवीन के साथ